Hey what's up guys, कैसे हैं सभी लोग। Welcome back to another video. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 10th maths chapter 3। Chapter 1 और 2 हमने कंप्लीट पढ़ लिया था, अगर नहीं पढ़ा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप पढ़ लीजिए। चैप्टर 3 देखिए, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म। देखिए इस लाइन में ही पूरा इसका समीकरण बन रहा है कि ये कह, कह मतलब पता चल रहा है कि कह क्या रहा है। यहाँ पर देखिए, अब देखिए अगर इसके टुकड़े करें तो सही ढंग से समझिए। देखिए दो चर, चर चर किनको बोलते हैं, X Y Z alpha beta, ये जो भी इंग्लिश के जो अल्फ़ाबेट होते हैं उनको ही हम चर बोलते हैं यहाँ पर, क्योंकि उनका मान समय के साथ परिवर्तित होता रहता है। एक का चेंज करें तो दूसरे का भी चेंज हो जाएगा, दूसरे का चेंज करो तो पहले का चेंज हो जाएगा, ऐसे उनको चर बोलते हैं। तो हमारे यहाँ दो चर कौन से हो गए, एक्स और वाई हमारे यहाँ चर हो गए। और वाले रेखिक समीकरण, अब रेखिक समीकरण क्या होते हैं, हमने बहुपद में पढ़ा था कि ऐसे बहुपद जिनकी घात एक हो, चर की घात एक हो, उनको हम रेखिक समीकरण के रेखिक बहुपद कहते हैं। और समीकरण में क्या हो जाएगा, बराबर का साइन आ जाएगा। समीकरण कैसे बनेंगे, और देखिए लास्ट पर लिखा हुआ है युग्म, रेखिक समीकरण युग्म, मतलब एक समीकरण नहीं है, दो समीकरण है। अब पूरी लाइन कैसे कैसे होगी, देखिए इनको ऐसे व्यक्त कर सकते हैं, जैसे कि x plus y plus c, c की जगह हम एक लिख देते हैं, ठीक है, बराबर जीरो। अब ऐसा कैसे एक समीकरण लिख देते हैं, x plus y plus one equal to zero. अब ये दोनों समीकरण एकदम सेम हो गए, तो हम इसको थोड़ा अलग करते हैं। ये युग्म नहीं है तो एक ही समीकरण है जिसको हमने दो बार लिखा है। इसको अलग कैसे करेंगे, मान लीजिए यहाँ पर कोई एक संख्या है, ये गुणांक है, संख्या है एक, ठीक है ना, इसको चर नहीं कह सकते, ये अचर संख्या है जिसका कोई मान है, अभी हमें नहीं पता क्या है, इसका भी एक मान है, ठीक है। तो इसका ए टू कर लेते हैं, इसका बी टू कर लेते हैं, जिससे क्या है ना दोनों समीकरण अलग अलग हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर ये five x square five x plus three y ऐसा हो सकता है, ठीक है ना, और यहाँ पर ए टू का मान two x plus one y ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो इनके गुणांक है जिनके मान पता नहीं किया है, लेकिन हम इनको ऐसे व्यक्त कर सकते हैं। यहाँ हम वन और वन की जगह हम भी एक गुणांक ले लेते हैं सी वन और सी टू, ठीक है ना, ताकि ये एक व्यापक समीकरण बन जाएगा। अब ये दो समीकरण है, इनकी घात, चर की घात कितनी कितनी है, एक एक, चर कितने हैं, एक और दो, और बराबर का साइन मतलब समीकरण, ठीक है, और दो समीकरण हो गए तो युग्म हो गया, मतलब दो चर दो चर वाले रेखिक समीकरण, घात एक एक है तो रेखिक समीकरण, बराबर का साइन आ गया तो समीकरण, और युग्म मतलब दो समीकरण है यहाँ पर, ठीक है ना, ये सब ये पूरा दो समीकरण है। तो ये हमारा पूरा जो टाइटल है चैप्टर 3 का उसको हमने दो समीकरणों के रूप में व्यक्त किया और पूरा आपको समझाया। अब देखिए आगे क्या दे रखा है, चैप्टर 3.1 में चलते हैं, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर दो चर वाले रेखिक समीकरण, ये कुछ समीकरण है, इन समीकरण युग्म के ग्राफीय निरूपित किए गए हैं उन, उन उदाहरण में। तो ऐसा ही 3.1 है, हम 3.1 पढ़ा देते हैं जिससे कि आपको उदाहरण भी सारे समझ में आ जाएंगे। देखिए ये एक रेखिक समीकरण है, ठीक है। जब इनको हम ग्राफ में खींचेंगे ना, इनके मान लगाकर जब एक लाइन खींचेंगे ना तो वो लाइन सीधी आएगी, इसीलिए इनको रेखिक समीकरण बोलते हैं, क्योंकि इनकी जो लाइन होती है वो एकदम सीधी होती है, ठीक है। रेखिक या रेखीय कैसे भी बोल सकते हैं, दोनों बोलते हैं इनको। इस, इसकी भी एक लाइन होगी, इनके अलग अलग मान है तो इसकी लाइन अलग होगी, तो वो कुछ ऐसी हो सकती है, ठीक है ना, ऐसी हो सकती है। तो ये यहाँ पर कटेगी, तो जहाँ पर करते हैं ना वहाँ पर एक्स और वाई के मान निकलते हैं। ग्राफ में हमें पता, पता होता है, जो हम पैमाना लेते हैं उसके हिसाब से कहीं ना कहीं तो वो करती है, ठीक है, ऐसे ग्राफ होते हैं। तो फिर जहाँ पर वो करते हैं उस पॉइंट से हम बता सकते हैं यहाँ पर कटा तो यहाँ पर एक्स का मान क्या होगा, वाई का मान क्या होगा, हम ऐसे पता कर सकते हैं। तो वहीं से ग्राफ से हम एक्स और वाई के मान ऐसे ज्ञात करते हैं जहाँ पर वो प्रतिच्छेद होते हैं, दोनों रेखाएं जहाँ प्रतिच्छेद होती है उन्हीं से। फिलहाल हम क्या करते हैं, 3.1 चलते हैं और जो प्रश्न है उनको सही तरीके से समझ लेते हैं, जिससे कि हमारा तीन, तीन पॉइंट एक और इसका जो बेसिक है, जो उदाहरण है, वो सारे आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो अब हम 3.1 स्टार्ट करते हैं। देखिए 3.1 का जो पहला प्रश्न है वहां पर लिखा हुआ है, आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है कि 7 वर्ष पूर्व मैं तुमसे 7 गुनी आयु का था, अब, अब से 3 वर्ष बाद मैं तुमसे केवल 3 गुनी आयु का रह जाऊंगा। इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूप में व्यक्त करें। देखो आपको बीजगणितीय रूप में और ग्राफीय रूप में व्यक्त करना है। प्रश्न में क्या दे रखा है, एक पिता है वो अपनी पुत्री से कहता है कि 7 वर्ष पूर्व मैं तुमसे 7 गुनी आयु का था, ठीक है, और अब से 3 वर्ष बाद मैं तुमसे केवल 3 गुनी आयु का रह जाऊंगा। ऐसा कैसे हो सकता है भाई कि 7 वर्ष पूर्व तो मैं तुमसे 7 गुनी आयु का था, ठीक है ना। मान लीजिए पुत्री जो है वो 1 साल की थी 7 वर्ष पहले, ठीक है ना, 7 साल पहले 1 साल की थी, तो पिता जो था वो 7 साल का। एग्जाम्पल है, वैसे ऐसा पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन आप एग्जाम्पल लीजिए, ठीक है। और आज से 3 वर्ष बाद मतलब पुत्री जो 7 साल की थी, क्योंकि 7 साल पहले वो 1 साल की थी तो अभी 7 साल की होगी, और 7 साल के बाद वो तीन साल, तीन साल बाद मतलब तीस साल, अ, तीन, दस साल की हो जाएगी। जब वो 10 साल की होगी तो पिता 3 गुना हो जाएगा, मतलब 30 साल का हो जाएगा। ऐसा हमें कुछ प्रश्न में दे रखा है। अब देखेंगे कि एक्चुअल में पिता की उम्र और पुत्री की उम्र है क्या, जिससे कि ये दोनों समीकरण संतुष्ट हो जाए। तो पहले मैं क्या करता हूँ, पहले प्रश्न तो आप समझ गए, मैं सीधा उत्तर लिखता हूँ। अब देखिए उत्तर में है ना, हम सबसे पहले हम मानेंगे, हमको उनकी उम्र दे रखी है पास्ट की और फ्यूचर की, प्रेजेंट की हमें ज्ञात करनी है। तो हमें जो ज्ञात करना है वो हम मान लेंगे। माना पिता की वर्तमान, वर्तमान आयु, ठीक है ना, ये हम x मान लेते हैं। ऐसे कैसे मान लेंगे पुत्री, पुत्री की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है तो हम क्या मान लेंगे y। ये तो हमने मान लिया x और y, इससे हमारे दो समीकरण बन जाएंगे, वो भी रेखिक समीकरण, ठीक है। उन दोनों समीकरण से एक युग्म बन जाएगा और हमारा दो ग्राफ में हम दो रेखाएं खींचेंगे, प्रतिच्छेद हो जाएगी, ये सब हो जाएगा। हम पहले बीजगणितीय रूप में व्यक्त कर लेते हैं। कैसे करेंगे बीजगणित, बीजगणितीय मतलब समीकरण बनाने, x और y के मान रखने, वही बीजगणित बीजगणितीय होता है। जो मान आते हैं उनको ग्राफ में बना से, बनाने से हमें ज्यामितीय रूप मिल जाएगा। बस इन दोनों रूपों में व्यक्त करना है, आराम से हो जाएगा। अब देखिए, मैं ब्लैक पेन यूज़ करता हूँ, लाल पेन थोड़ा साफ नहीं दिखता है। अब देखिए, पहला जो हिंट है प्रश्न में, हमें पहला जो लाइन और पहला हिंट कह सकते हैं वो क्या दे रखा है, वो कहता है कि आज से सात वर्ष पूर्व, देखिए पिता आज एक्स साल का है और पुत्री वाई साल की है, ठीक है, और अब सात साल पूर्व कितने साल का होगा। मान लीजिए अगर पिता आज चालीस साल का है तो सात साल पहले कितने साल का होगा, तैंतीस साल का ही तो होगा। तो बस यही हमें बताना है कि सात साल पहले क्या हो जाएगा, जितने भी साल का है पिता वो सात साल कम हो जाएगा। सात साल पहले तो सात साल कम ही, कम ही होगा। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार सात वर्ष पूर्व, पूर्व क्या है सात वर्ष पूर्व कि भाई जो पिता की आयु है, पहले तो हम x माइनस सेवन कर देते हैं, ठीक है। वो जो x माइनस सेवन कैसा है पता चला, आज x साल का है तो सात साल पहले सात घटाना पड़ेगा ना, तो सात घटा दिया, क्या होगा, पुत्री की आयु के साथ पुत्र, पिता जो है वो पुत्री की आयु का सात गुना था, तो पुत्री की आयु क्या है, पहले तो पुत्री की आयु आज वाई है, तो आप ऐसे सेवन वाई मत कर देना, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि पुत्री सात साल पहले तो सात साल कम करेंगे ना, ये तो वाई तो आज की उम्र है, तो सात साल पहले पुत्री की आयु क्या थी, एक्स माइनस सेवन। अब पिता जो है वो पुत्री का सात गुना है, तो ये लो सात गुना, ये सात गुना मैंने पुत्री में कर दिया। इससे क्या हुआ, देखिए एल एच एस मान लीजिए कितना भी होगा, ठीक है ना, जो आर एच एस में जो वाई है, वाई है जो पुत्री है, उसको अपने पिता के बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सात से गुना करना पड़ेगा, इसलिए मैंने सात को यहाँ से गुना किया है। ध्यान से प्रश्न को समझिए, फिर आप यहाँ पर इक्वेशन बनाएंगे, ठीक है। अब इसको, इसको सरल कर देते हैं, एक्स माइनस सेवन ऐसा का ऐसा रख देते हैं, मैं इसको यहाँ पर लिखता हूँ एक्स माइनस सेवन बराबर, इसको गुणा करा दो भाई, seven y minus forty nine, ठीक है। अब इस माइनस, इस सेवन वाई को इधर लेके आ जाओ और इस प्लस माइनस सेवन को वहाँ पर लेके जाओ, तो इससे क्या हो जाएगा, x माइनस सेवन वाई, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, ये सात वहाँ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो माइनस के फोर्टी नाइन और प्लस के सेवन कितने बन जाएंगे, माइनस के फोर्टी टू, ठीक है, ये एक समीकरण बन गया। अब दूसरी कंडीशन क्या कहता है भाई, देखिए दूसरी कंडीशन कहता है प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार दूसरी कंडीशन क्या कहता है, आज से तीन वर्ष बाद, आज पिता कितना साल का है पता नहीं, लेकिन एक्स साल का है ये हमें पता है, तो तीन साल बाद कितनी उम्र हो जाएगी उसकी, जो भी होगी एक्स प्लस तीन ही होगी, क्योंकि आज एक्स साल का है तो तीन वर्ष बाद उसकी तीन प्लस हो जाएगी, तो ये एक्स प्लस तीन पिता की उम्र हो गई, समझ गए। और पुत्री की आयु भी ऐसी हो जाएगी, जो वाई आज है वैसे तीन पहले हो तीन जोड़ देंगे, पर होती कितनी है पिता की और पुत्री की आयु में जो हमें रिलेशन दे रखा है वो कितना है कि तीन साल बाद मैं सिर्फ आप अपनी पुत्री से तीन गुना हो जाऊंगा, मतलब तीन गुना, पुत्री में तीन का गुना कर दिया। अब दोनों की उम्र बराबर हो गई, यहाँ पर भी इन दोनों की उम्र बराबर हो गई, ठीक है, सात से गुणा करने से और तीन के गुणा करने से। अब भाई इसको सरल कर दो, ये x प्लस थ्री हो गया, ठीक है, x प्लस थ्री हो गया बराबर थ्री वाई प्लस का नाइन, ओके। अब देखिए अभी हम इसको पक्षांतर कर लेते हैं, ये जो x प्लस तीन है ये x तो इधर रख दिया मैंने, फिर ये थ्री वाई इधर आएगा तो माइनस का थ्री वाई इक्वल ये नाइन माइनस थ्री सिक्स हो जाएगा, ठीक है, ये अपना समीकरण दो हो गया। अब देखिए आपको इतना तो आता ही होगा, टेंथ के स्टूडेंट हो। अब देखिए हमें x, x का मान हम कुछ भी मानेंगे, y का मान निकालेंगे जिससे कि x y मान आ जाएंगे और टेबल बना देंगे। तो देखिए हम क्या करते हैं, सीधा करता हूँ, आपको सब आ जाएगा, छोटी सी गणित है, पक्षांतर करना आता है। मैं देखो यहाँ पर मानता हूँ x का मान, यहाँ माना, जो भी मान लिखते हो वो फेयर में लिखना, रफ में मत लिखना, ये लिखना यही बीजगणितीय रूप में व्यक्त करना होता है। जब हम x का मान जीरो मानते हैं तो क्या होता है, देखो टेबल बना देते हैं, ठीक है, ये टेबल बना दी, दो मान बहुत है, टेबल दिख रही है ना, ठीक है, थोड़ी ऊपर बना देता हूँ। ये x का मान, ये y का मान, दो मान बहुत है। देखिए मैं जीरो रखता हूँ x का मान, जीरो रखने से क्या हो गया, अगर जीरो रखता हूँ तो ये हो गया जीरो, फिर ये माइनस, ये माइनस कट गया, फिर ये सेवन वाई आया, ठीक है, और ये सेवन वाई जो सात गुणे में यहाँ पर भाग में आ जाएगा तो बट्टे में सात आ जाएगा, ये माइनस का, ठीक है, ये माइनस माइनस कट गए, और ये सात तो पंच सांचंग बयालीस। तो जब मैंने जीरो रखा तो y का मान छः आ गया भाई, देखिए y का मान छः आ गया, छः बार कट गया। अब क्या करते हैं, दूसरा मान रखते हैं, अब x का जीरो नहीं रखते हैं, अब कुछ ऐसा मान रखो जिससे सात का भाग भी जाए। मैं अगर x का मान माइनस प्लस का सेवन रखता हूँ, देखो सेवन रखने से क्या हो गया, ये सात रखने से ये माइनस में चला गया इधर, प्लस माइनस में चला गया इधर, ठीक है, ये माइनस का था।
फोर्टी टू माइनस का और माइनस का ही सेवन। अब क्या हो गया, दोनों जुड़ गए, कितना बन गया फोर्टी नाइन, ठीक है। और फिर ये सात का भाग जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और नौ बार आएगा, सॉरी सात बार आएगा, सातों सात उनपचास। तो जब मैंने x का मान सात रखा तो y का मान भी सात आ गया, ठीक है। ऐसे एक और मान आ सकता है, जीरो से सात गए तो सात से चौदह जाते हैं, तो छः से सात तो सात से आठ, ऐसे कर सकते हैं। लेकिन दो तीन मान लेने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि ग्राफ खींचते टाइम पे चौदह जो यूनिट है इसकी वो कहाँ पे लाएंगे यार, ग्राफ इतना बड़ा भी है नहीं। तो चलिए ये तो अपनी टेबल बन गई। अब इसकी भी ऐसी टेबल बना देते हैं, एक्स का मान जीरो रखते हैं, जीरो रखने से ये माइनस का तीन वाई, ये प्लस का छः, ये माइनस थ्री वाई बराबर छः और वाई बराबर माइनस दो, ठीक है। तीन का भाग दे दिया छः में, आ, तो y का मान तो टेबल बना देते हैं भाई। क्या हुआ कि मैंने x का मान तो जीरो रखा था तो y का मान माइनस दो आया। अब इस बार क्या रखता हूँ मैं, तीन रखता हूँ। अब तीन रखने से क्या होगा, ये प्लस का तीन वहाँ पर जाएगा तो माइनस का तीन बन जाएगा, तो ये तीन हो जाएगा, तीन बट्टे तीन बराबर माइनस वन, क्योंकि माइनस आगे चल रहा है ना तो वो माइनस इधर आ जाएगा। तो तीन रखा तो माइनस एक आया, ठीक है, ये दो मान आ गए। अब हम ऐसा करते हैं, अब हम अपने ग्राफ में चलते हैं और फिर देखते हैं कि क्या ग्राफ बनता है, ठीक है। चलिए तो पहले मैं इसको हटा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले एक्स एक्स और वाई एक्स खींच देते हैं, ठीक है। तो y का मान यहाँ पर माइनस दो है तो हमें माइनस दो की भी जरूरत पड़ेगी, तो ये एक ये दो बस बहुत है। तो यहाँ से मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, फिर आगे तो x का मान और y का मान सेवन सेवन दे रखा है हाईएस्ट। चलिए ठीक है, तो ये एक्स एक्स सही है, ठीक है, ये x x one two three four five six seven eight nine, चलो बहुत है, हमें तो हाईएस्ट सात चाहिए था, सात मिल गया, इसमें आ जाएगा। अब ये वाई एक्स खींच लेते हैं, ये वाई एक्स में भी सात पॉइंट सात आ जाएगा, बॉक्स देखते हैं, one two three four five six seven आ जाएगा, एट टोटल। तो अभी देखिए फटाफट मान लगा दो भाई, हमें मान दे रखा है x का मान यहाँ पर देखिए, जो समीकरण ये है यहाँ पर देखिए जीरो है और सेवन है तो छः सात आया, तो जीरो पे सिक्स है, जीरो पे सिक्स लगा देते हैं भाई। तो ये जीरो तो ये रहा एक्स एक्स का मान, और छः कहाँ पर आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ये इधर आएगा, ठीक है। मैं इधर लगा देता हूँ निशान, ताकि क्या है ना, मैंने कलर चेंज नहीं किया ना, तो कलर चेंज करना पड़ेगा ताकि दिखे आराम से। ये यहाँ पर था अपना ज़ीरो पे छः, ठीक है, ये रहा। इसको मैंने ऐसे ही निशान दिया ताकि गिनना ना पड़े वापस, इसको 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 मत गिनना, ठीक है ना, ये ऐसे ही किया मैंने। अभी सेवन पे seven, one two three four five six seven, तो सेवन ऊपर चलते हैं, ऊपर चलते हैं, ऊपर चलते हैं, और ये सेवन है क्योंकि ये छः था नीचे वाला, तो ये अपना सेवन हो जाएगा। अभी लाइन खींच दो भाई वापस, इसको मिला देते हैं फटाफट।
ये यहाँ से भाई इसमें पैमाना ज़रूर लिख देना, ठीक है ना, मैं एक मिनट बता देता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पर है ना, यहाँ पर आप पैमाना ज़रूर लिख देना। पैमाना क्या है कि भाई एक बॉक्स जो है वो एक यूनिट के बराबर है, यूनिट उम्र में दे रखी है, ठीक है। एक्स एक्स की एक बॉक्स एक यूनिट के बराबर, वाई एक्स की एक बॉक्स एक यूनिट के बराबर, ये पैमाना लिख ज़रूर देना। अब चलिए हम अपना दूसरा समीकरण है जिसमें एक्स का मान जीरो तो वाई का मान माइनस दो, ये एक्स का मान जीरो तो वाई का मान माइनस दो इधर आएगा, ठीक है ना, ये इधर आएगा क्योंकि ये एक्स वाई एक्स हो गई, ठीक है ना, ये वाई एक्स हो गई और यहाँ पर एक्स का मान जीरो आता है और वो भी वाई का मान माइनस दो है तो इधर आ गए हम। और तीन पे ये एक, ये दो, ये तीन, तीन पे माइनस एक आ रहा है तो ये लो भाई, यार ये मिलेगी कि नहीं मिलेगी देखते हैं। यहाँ पर तो शायद ही मिलेगी, यहाँ पर नहीं मिलेगी ये, कोई बात नहीं, हम इसको आगे भेज देते हैं, हमें मिला नहीं है नहीं, ये मिलेगी आगे जाके, ठीक है ना, क्योंकि पैमाना बहुत छोटा लिया हमने, ये कम से कम तीस पैंतीस चालीस तक जाएगी तब मिलेगी, ठीक है। तो हमने बहुत छोटा पैमाना लिया, सिर्फ एक एक दो दो तीन तीन चार चार का लिया, इसलिए यहाँ पर तो नहीं मिलेगी। यहाँ पर x का मान आ ही नहीं सकता क्योंकि x का x एक पिता है और जब पिता की उम्र हम बताएंगे तो कम से कम तीस चालीस साल तो हो गई, मिनिमम तीस चालीस साल, क्योंकि सात साल पहले बेटी भी हो चुकी थी। तो इस हिसाब से हम देखें तो पैंतीस सैंतीस साल तो पिता की उम्र कम से कम होगी। और यहाँ पर जो बॉक्स है वो टोटल सेवन एट नाइन इतने ही दे रखे हैं, तो यहाँ पर इन दोनों के मान नहीं कटेंगे, वो और आगे जाएगा ग्राफ तब ये दोनों कटेंगे, तब एक्स और वाई के मान आ जाएंगे, ठीक है। तो ये तो अपना हो गया भाई पहला प्रश्न, आपको समझ में आ गया होगा। पहले मैं आपको ये दोनों वापस समझा देता हूँ कि देखिए दो समीकरण दे रखे थे, वो शब्दों में थे, हमने समीकरण बना दिए अंकों में, फिर इनको ऐसे लिखा समीकरण एक समीकरण दो, फिर x के मान हम लगाए तो y के मान ज्ञात हो गए, फिर टेबल बनाई और टेबल को ग्राफ में निरूपित किया। कुछ नहीं करने, जो मान ग्राफ तो बनाना आता होगा आपको, टेंथ के हो आता ही होगा। तो चलिए अब हम दूसरा प्रश्न करते हैं, दूसरा प्रश्न पढ़ लेते हैं। सबसे पहले दूसरा प्रश्न है, क्रिकेट टीम के एक कोच ने तीन हज़ार नौ सौ में तीन बल्ले तथा छः गेंद खरीदी। उसके बाद बाद में उसने एक और बल्ला और उसी प्रकार की तीन गेंद तेरह सौ रुपये में खरीदी। तो इस स्थिति को बीजगणितीय और ज्यामितीय रूप में बताइए। देखिए भाई क्या है प्रश्न, ये है दूसरा कि एक कोच है वो अपनी टीम के लिए तीन बल्ले लाता है, पहले तीन बल्ले लाता है और छः गेंदें लाता है, ठीक है, और कितने में लाता है, तीन हज़ार नौ सौ में। और उसके बाद एक और बल्ला लाता है और तीन गेंद लाता है तेरह सौ रुपये में। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर देखिए उम्र नहीं दे रखी, पिता पुत्री नहीं है, यहाँ पर बेट और बॉल है, मतलब बल्ला बल्ला दे रखा है और गेंद दे रखी है, ठीक है, गेंद दे रखी है। अब हम क्या करेंगे, माना बल्ले का मूल्य पूरा लिखना, बल्ले का बल्ला लिखे मैंने, बल्ला का बल्ले का मूल्य, क्या माना मूल्य x, और गेंद का मूल्य भी हम मान लेंगे y रुपए में, ठीक है। तो x और y तो हम बैट और बॉल के मूल्य देख लिए। अब कितने बैट लाता है तो कितने रुपए होंगे, कितनी गेंद लाता है कितने रुपए होंगे। पहला प्रश्न में दे रखा है हमें, मतलब पहली लाइन में दे रखा है कि तीन बल्ले, मतलब एक बल्ला अगर एक्स रुपए का है तो तीन, तीन का गुणा हो जाएगा। तो ये पहली कंडीशन है प्रश्नानुसार, ठीक है, लिख जरूर देना यार, क्या हो गया है प्रश्नानुसार। तीन एक्स प्लस गेंदे कितनी ली छः, बराबर कितने में ली थ्री नाइन डबल जीरो। ये पहली लाइन जो हिंट हमें दे रखी थी उससे समीकरण बन गया। ऐसा कैसा दूसरी लाइन क्या दे रखी है कि दूसरी बार वो एक बल्ला लाता है मतलब सिर्फ एक्स, और तीन गेंद लाता है मतलब सॉरी दो, दो या तीन, तीन गेंद लाता है, ठीक है ना। तो कितने में लाता है तेरह सौ में। ये लो भाई लिख दिया मैंने। अब इससे हुआ क्या देखिए, इसको मैं पहले सरल कर देता हूँ। ये तीन छः तीन नौ, ये देखो इसमें तीन का भाग तीनों में जा रहा है। मैं एल एच एस और आर एच एस में तीन का भाग दे देता हूँ। ये लो तीन का भाग, तीन का भाग, तीन का भाग, ऐसे हम दे सकते हैं। एल एच एस और आर एच एस में दोनों में समान संख्या जोड़ सकते हैं, गुणा करा सकते हैं, भाग करा सकते हैं, घटा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो हमें दोनों में ये देखिए एल एच एस में जितने पद दे रखे उन सब में भाग होगा। यहाँ पर एक पद था, एक पद में हुआ, यहाँ पर दो या चार पद या पचास, पचास पद हो, पचास पद में तीन का भाग जाएगा। तो मैं तीन का भाग दे रहा हूँ, ये एक बार गया, ये दो बार गया, और ये तीन एकम तीन और तीन तीन नौ, तेरह बार गया। तो क्या हो गया एक्स प्लस टू वाई बराबर वन थ्री डबल ज़ीरो, ठीक है। ये अपना समीकरण एक हो गया, ये अपना समीकरण दो हो गया। इसने पहली बार तेरह सौ रुपये खर्च किए, दूसरी बार भी तेरह सौ रुपये खर्च किए, यहाँ पर भी एक बैट लाया था, यहाँ पर भी एक बैट लाया था, पर यहाँ पर तीन गेंद लेके आया, यहाँ पर दो गेंद लेके आया। ये कैसे हो सकता है? एक बैट और दो बॉले वो लेके आया तेरह सौ रुपये में, लेकिन एक महीने दो महीने बाद वापस वो गया, एक बैट और तीन बॉले तेरह सौ रुपये में लेके आ गया। प्राइस कोई कम नहीं हुआ है। इसका मतलब यहाँ पर y का जो मान है वो ज़ीरो है, क्योंकि y चेंज हो रहा है लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा समीकरण को। गेंद बल्ला भी एक लाया दोनों टाइम तेरह सौ रुपये देने पड़े, लेकिन गेंद दो बार लाया तीन बार लाया, मतलब दो गेंद लाया और तीन गेंद लाया, तो इसका मतलब y का मान ज़ीरो, मतलब जो गेंद है वो फ्री में ला रहा है वो, ऐसा लग रहा है मेरे को। देखेंगे क्या होता है, समीकरण देखने से ही पता चलना चाहिए भाई। अब देखिए हम टेबल बना देते हैं। तो सबसे पहले माना X बराबर जीरो, जीरो रख सकते हैं क्या? जीरो नहीं रखेंगे, कुछ ऐसा मान रखेंगे जिससे x और y के मान हमें नज़दीकी मिले और समीकरण में, ग्राफ में हमें लगाने से आसानी से ग्राफ भी खींच सके। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम x का मान कुछ ऐसा लगाते हैं। देखो मैं अगर मैं सौ लगा दूँ ना तो ये सौ कट जाएगा, तो दो का भाग जाएगा तो छः सौ आएगा। चलो ये सही है। मैं क्या करता हूँ, x का मान सौ रखता हूँ। सौ क्यों रखा? देखिए जब मैं सौ रखूँगा ये टू वाई होगा, टू वाई और ये तेरह सौ, ठीक है। अब ये सौ यहाँ से यहाँ आ जाएगा, सौ माइनस में आ जाएगा, ये हट गया। अब ये कितना हो जाएगा, बारह सौ। अब फिर दो का भाग देंगे तो छः सौ आ जाएगा। तो हम टेबल बना देते हैं, ये x ये y, जब हमने सौ रखा तो छः सौ आ गया, ठीक है। अब देखो तीन सौ रखते हैं, क्यों? क्योंकि जो यहाँ तेरह सौ है ना वो तीन सौ घटेगा तो एक हज़ार हो जाएगा। पहले सौ घटाया, अब मैं तीन सौ घटाता हूँ। एक्स का मान मैंने तीन सौ रखा तो तीन सौ घटाया तो ये एक हज़ार हो गया। एक हज़ार में दो का भाग गया पाँच सौ बार, ये हो गया पाँच सौ। अगर एक और मान रखना है तो पाँच सौ ही रख दो ना, सौ, तीन सौ, पाँच सौ, तो छः सौ, पाँच सौ, चार सौ। यहाँ पर एक कम हो रहा है, यहाँ पर दो कम हो रहा है। ये टेबल बन गई भाई, चुटकियों में टेबल बन गई। अब यहाँ पर भी मान रख देते हैं। X का मान अगर मैं ज़ीरो रखूँ, अब तीन का भाग देना है यहाँ पर तो थोड़ी प्रॉब्लम होगी, तो मैं सौ तो रख सकता हूँ। देखो सौ रखता हूँ तो क्या होता है, देखिए बारह सौ बन जाएगा तो भाग चला जाएगा। देखिए ये three y is equal to ये सौ इधर आ गया माइनस में, तो ये बारह सौ हो गया। अब इसमें तीन का भाग तो जाता है ना, चार सौ बार, ठीक है। तो ये तो सही है, अपना टेबल बन गया। क्या बनी टेबल, ये x ये y, जब मैंने सौ रखा तो चार सौ आया। अब मैं सौ नहीं, अब मैं चार सौ रखूँगा। ऐसा क्यों कर रहा हूँ देखना, चार सौ रखने से ये चार सौ घटेगा। जब मैं तेरह सौ में चार सौ, तेरह सौ में से चार सौ गए, ठीक है ना, ये चार सौ गए तो पीछे बचा नौ सौ, और नौ सौ में तीन का भाग जाता है ना, तो मैंने चार सौ रखा तो नौ सौ आए, नौ सौ में तीन का भाग गया तीन सौ बार। अब ऐसे देखो यहाँ पर तीन जुड़ रहा है, तो मैं अगर चाहूँ ना तो यहाँ पर तीन जोड़ के मैं सात सौ कर सकता हूँ, चार पाँच छः, ठीक है ना। सात सौ में कितना आएगा, दो सौ। आप करके देख लेना भले। देखो चार सात सौ करूँगा तो छः सौ हो जाएगा, छः सौ करने से फिर तीन का भाग दो सौ, दो सौ बार आएगा। तो ऐसे तीन मान निकाल दिए। अब देखो ये जो मैंने काट छाट की ना, x का मान सौ माना, चार सौ माना, ये आपको लिखना है, समीकरण बना के लिख के सरल करना है, फिर y का मान निकालना है। हमें तो मुंह जुबानी कर दिया कि भाई ऐसा ऐसा करने से ये छः सौ आ रहे हैं, ठीक है ना। छोटा सा समीकरण है, सरल करना आ जाता है, लेकिन आपको लिख के करना पड़ेगा एग्जाम में, ठीक है। इसको बीजगणित रूप में व्यक्त करना जरूरी है। टेबल बनाने से काम नहीं आएगा, टेबल रटना मत। टेबल में हमने जो मान लगाए, कुछ भी मान लगा सकते हो। एक्स का मान कुछ भी रखोगे तो वाई का मान उसके अकॉर्डिंग दूसरा आएगा, तो एक्स गलत नहीं आएगा। अगर एक्स का मान मैं पाँच रखता हूँ ना तो वाई का मान आएगा पॉइंटों में, पर सही आएगा, गलत नहीं आएगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको ग्राफ, इसका ग्राफ खींच लेते हैं, ठीक है।
चलिए अब देखिए यहाँ पर इसको मैं थोड़ा पीछे ले लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर हाईएस्ट मान देखो 600, 500, 400, 400, 300, 200, 500, 400, 300, मतलब कुल मिला के हाईएस्ट 600 है, 700 है। 700 से कम लेना है, मतलब x का मान में हमें 7 चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैं पैमाना ले रहा हूँ, पैमाना क्या ले रहा हूँ देखना आप ध्यान से। पैमाना मैं ले रहा हूँ कि एक बॉक्स जो है एक्स अक्ष का एक बॉक्स जो है वो सौ रुपये के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर हमारी यूनिट सौ की है, ठीक है ना। तो ये दो सौ हो जाएगा। ऐसे तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ यहाँ पर आ जाएगा, ये सात सौ आ गया, ठीक है। मैं थोड़ा नीचे लिख देता हूँ, ये अपना सात सौ है, ठीक है। यही से यहाँ ये भी सौ हो जाएगा, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, ये छः सौ हो गया। चलो बहुत है, आपको समझाने के लिए लिखा है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर स्क्रीन पे देखिए सौ और छः सौ, एक्स का मान सौ, तो ये सौ अपना एक्स का मान यहाँ पर हो गया, तो वाई का मान छः सौ, तो यहाँ से सीधा ऊपर चलो और यहाँ पर एक पॉइंट लगा दो। उसके बाद x का मान तीन सौ तो y का मान पाँच सौ है, ठीक है। तो तीन सौ, पाँच सौ, ये तीन सौ और पाँच सौ, ये पाँच सौ, थोड़ा नीचे हो गया ना, पॉइंट बराबर मिलाना भाई, ठीक है। तीन सौ पे पाँच सौ सही है। अब पाँच सौ पे चार सौ, तो ये अपना पाँच सौ इधर हो जाएगा, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ अपना हो गया ये, और पाँच सौ पे चार सौ ये इधर हो जाएगा, ठीक है। इसको मिला देते हैं भाई, लाल लाइन से पीलो लाइन, जो भी लाइन सही लगे हम मिला देते हैं, ताकि कोई बिंदु जो है वो हटे ना, दिखता रहे। ये लीजिए, चलो ठीक सही आ गया। अब ये पॉइंट हमारा यहाँ से जा रहा है, ठीक है, ओके बराबर है। अभी दूसरा समीकरण देखिए यहाँ पर सौ, चार सौ, सात सौ, चार सौ, तीन सौ, दो सौ, सौ पे चार सौ, एक्स का मान सौ तो वाई का मान चार सौ, एक्स का मान सौ तो वाई का मान चार सौ, ये चार सौ हो गया, ये लो भाई, ठीक है, येलो पॉइंट हो गया। उसके बाद अभी चार सौ पे तीन सौ, ये तीन सौ चार सौ हो गया, चार सौ पे वाई का मान तीन सौ है तो ये लो तीन सौ, ओके, और सात सौ पे दो सौ, सात सौ पे दो सौ, ये लो भाई सात सौ पे दो सौ। लाइन कटेगी ये तो फिक्स है, देखते हैं यहाँ पर करती है कि नहीं करती है। और हमने बताया था भाई कि जो बॉल है वो फ्री में आ रही है, देखते हैं अब आती है कि नहीं आती फ्री में। अब इसको इसी मिला मिला देते हैं, मिल गए, पर बिंदु यहाँ पर नहीं मिले भाई, बिंदु कहीं आगे जाके मिल रहे हैं। कोई बात नहीं, हमें क्या करना है, हमें मिल, हमें एक्स और वाई के मान ज्ञात करने नहीं है फिलहाल। तो ये लो, अभी देखो एक बार ध्यान दो, इधर दो, देखो ये सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, ये आठ सौ, नौ सौ, हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ, और ये मेरे हिसाब से तेरह सौ पे कटेगा। ये तेरह सौ पे हंड्रेड परसेंट कटेगा। क्यों कटेगा? क्योंकि जब बल्ले का मूल्य तेरह सौ रुपये होगा ना, ठीक है ना, तेरह सौ रुपये होगा ना, तो उससे होगा क्या, एक बल्ला तेरह सौ का, दूसरा बल्ला छः सौ का, और तीसरा बल्ला उनचालीस सौ का, मतलब तीन हज़ार नौ सौ का। तीन बल्ले लाए उनचालीस सौ रुपये में, उसके साथ उसने छः गेंदे फ्री में लाई। फिर वो एक एक बल्ला लेने गया तो उसको तेरह सौ में ही मिला, और उसमें दो गेंदे तीन गेंदे उसको फ्री में दी। तो गेंद फ्री में मतलब गेंद का मूल्य जीरो है, एक्स का मान जो है वो तेरह सौ है और वाई का मान जो है वो जीरो है। यहाँ पर पता चल रहा है, लेकिन समीकरण से पता चल रहा है, ग्राफ में हमें नहीं दिख सकता। हमें एक्स और वाई के मान ज्ञात नहीं करने थे, हमें तो बस ग्राफी रूप में, ज्यामितीय रूप में व्यक्त करना था, हमने कर दिया। तीसरा प्रश्न करते हैं अब। सही अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें। चलिए तीसरा प्रश्न करते हैं। तीसरा प्रश्न कहता है दो केजी सेब और एक केजी अंगूर का मूल्य किसी दिन सोलह सौ रुपये था। एक महीने बाद चार केजी सेब और दो केजी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो जाता है। इस स्थिति को, चलो ठीक है यार, प्रश्न एकदम समान है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे दो प्रश्न किए वैसे ही प्रश्न है। यहाँ पर देखिए प्रश्न तीन में सेब और अंगूर दे रखे हैं, सेब और अंगूर, तो सेब जो है उनके मूल्य ज्ञात करने हैं। तो माना, देखिए जो मैं लिख रहा हूँ वो ध्यान ध्यान से देखना, ये ज़रूरी है लिखना। माना सेब का मूल्य, ये मूल्य हमें मानना पड़ेगा, हम क्या मानते हैं, एक्स रुपए, ठीक है ना। एक केजी का लिखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर अलग अलग केजी खरीदा है। माना सेब का मूल्य ए एक्स रुपए प्रति केजी, ऐसा लिख देना, प्रति केजी, एक केजी का एक्स रुपए। और ऐसे ही अंगूर, अंगूर का जो मूल्य होगा वो वाई रुपए प्रति केजी। ये चलो एक्स और वाई के मान आ गए, ये तो आ गए। प्रश्न में प्रश्न पढ़ते हैं और उसके हिसाब से है ना इनके समीकरण बना देते हैं। दो केजी सेब और एक केजी अंगूर का मूल्य किसी दिन सौ, तो देखो दो केजी सेब, ये दो केजी सेब, सेब का मूल्य एक्स, तो दो केजी ये हो गया एक्स, ठीक है। और एक केजी अंगूर, अंगूर तो एक ही था भाई, ये लो, कितना रुपए में था? 160, ओके। और दूसरा है चार केजी सेब, ये लो चार केजी सेब, और दो केजी अंगूर, दो केजी अंगूर कितने में था? तीन सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ देखिए दो समीकरण बन गए, ये समीकरण दो हो गया, ये एक हो गया। अभी देखते क्या करते हैं, इसको देखो यहाँ पे दो का भाग जा रहा है, देखिए मैं दो का भाग देता हूँ सब में, तो ये गया x bar, two x bar plus y bar बराबर ये हो गया डेढ़ सौ। चलो ठीक है, अब देखो अब क्या होता है, आ, ये समीकरण एक हो गया, ये समीकरण दो हो गया, ये समीकरण टू एक्स प्लस वाई, ये भी समीकरण टू एक्स प्लस वाई। देखो जब हम है ना दो तीन पॉइंट दो पढ़ेंगे ना तो उसमें हमें ऐसे समीकरण दे रखे होंगे और देखने से ही पता चलेगा कि ये जो समीकरण है ये कभी नहीं कटेंगे, कभी भी नहीं कटेंगे। इनके जो समीकरण है, जो रेखाएं बनेगी वो कभी नहीं कटेगी। तीन पॉइंट दो में पढ़ेंगे। फिलहाल हम देखने से पता चल रहा है कि भाई हमारा समीकरण तो बन गया, टेबल बना देते हैं और इनको व्यक्त कर लेते हैं। फिलहाल हम इतना ही करेंगे, तीन पॉइंट एक में हमें इतना ही करना है। तो एक्स और वाई के मान फटाफट रख देते हैं। अब देखो हमने दो प्रश्न किए तो मैं फटाफट टेबल ही बना रहा हूँ सीधी, आपको पता चल जाएगा कैसे क्या करना है, क्योंकि आपने दो प्रश्न पढ़े हैं, ध्यान लगा के समझ में आ गया होगा कैसे बनानी है। ये दो मान मैं इधर लग देता हूँ और ये दो मान इधर लगा देता हूँ, ये एक्स, ये वाई, ये एक्स, ये वाई। अब देखिए यहाँ पर मैं एक्स का मान अगर मैं एक रखता हूँ तो दो, एक नहीं रखना, यहाँ पर 160 में भाग देना है दो का, तो कुछ ऐसा रखते हैं जिससे कि नज़दीक का मान आए। मैं चालीस रखता हूँ, अगर मैं चालीस रखूंगा ना तो चालीस दुआ अस्सी, अस्सी कट जाएगा। अगर मैं चालीस रखता हूँ ना तो 160 में से अस्सी गया, अस्सी आता है। अब समझ में आया? अगर मैं पचास रखता हूँ तो पचास दुआ सौ, अगर मैं पचास रखता हूँ तो यहाँ पर ये 160 में से सौ जाएगा तो साठ आएगा। चलो ठीक है, ये दो मान आ गए। अब ऐसे ही एक्स में मैं क्या मान रखता हूँ, अभी देखिए इसमें रखता हूँ, अगर मैं इसमें बात तो वही है, इसमें डेढ़ सौ से घटाना है, मैं अगर पचास रखता हूँ एक्स का मान तो पचास दुआ सौ, पचास रखता हूँ तो सौ में से डेढ़ सौ गए, डेढ़ सौ में से सौ गया पचास, पचास में से पचास आ गए। अभी अभी मैं साठ रखता हूँ तो एक सौ बीस हो जाएगा। अगर मैं साठ रखता हूँ एक सौ बीस हो जाएगा तो वो घट जाएगा, तो यहाँ पर तीस आ जाएगा। ये मान आ गए। अब फटाफट मान लगाए हैं, मान देख लेते हैं एक बार सही है कि नहीं है। भाई चालीस से अस्सी आता है, चालीस रखने से वो अस्सी हो गया, फिर अस्सी एक सौ साठ में से अस्सी गया, अस्सी आ गया, फिर पचास से सौ हो जाएगा, सौ एक सौ साठ में से जाएगा साठ आएगा, सही है। चलो हमारे जो टेबल है वो बन चुकी है। अब हम फटाफट क्या करते हैं, इसको ग्राफ में व्यक्त कर लेते हैं। तो चलो सीधा ग्राफ में चलते हैं। चलिए तो अब हम ग्राफ में आ चुके हैं, ठीक है। इसको मैं पहले ऊपर ले लेता हूँ। अब देखिए इधर एक बार स्क्रीन पे देखिए, यहाँ पर जो मान है वो रुपए में है, चालीस पचास, चालीस रुपये, पचास रुपये, अस्सी रुपये, साठ रुपये, ये सब रुपये हैं, ठीक है ना। तो पैमाना क्या लेंगे, एक बॉक्स दस रुपये के बराबर होगा, ताकि हमें हाईएस्ट अस्सी तक जाना है। चलो हो जाएगा हमारा, वाई का मान अस्सी आ रहा है, क्या पता एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, भाई वो पॉइंट यहाँ पर थोड़ा तकलीफ देगा। वाई का मान आठ चाहिए हमें, ठीक है, देख लेते हैं, वो तो कुछ नहीं। इसको मैं मैं चेंज कर लेता हूँ भाई, क्योंकि अस्सी मेरा आ नहीं रहा है, इसको मैं चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए, मैं चालीस नहीं रखता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ, मैं साठ रखता हूँ, जिससे कि क्या होगा ना, मान अलग आएगा। मैं साठ रखूँगा, एक्स का मान अगर मैं साठ रखता हूँ ना तो ये एक सौ बीस हो जाएगा, तो चालीस आएगा, ये ठीक है। क्योंकि मैंने जो ग्राफ लिया ना भाई, उसमें एक्स वाई का मान आठ, मतलब वाई जो है वो पैमाने में आठ बॉक्स नहीं मिल रहे मुझे पूरे, तो फिर वो ग्राफ सही नहीं खींचा जाएगा, इसलिए तो अभी हमने बरोबर ग्राफ ले लिया है। अब हम मान लगा देते हैं, मान है साठ, तो वाई का मान चालीस, एक्स का मान साठ है, तो ये एक बॉक्स दस रुपये के बराबर है। एक्स का मान साठ लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये लो साठ रुपये का, यहाँ पर एक पॉइंट आ गया। अभी वाई का मान कितना आया था, चालीस, ठीक है, तो ये एक दो तीन चार, तो ये लो भाई अपना पॉइंट ये इधर था तो ये आ गया one two three four five six, one two three four, okay. तो साठ पे चालीस आ गया। अब पचास पे साठ आएगा, तो ये साठ था, ये पचास हो गया। पचास पे हमारा मान कितना आएगा देखते हैं, one two three four five, one two three four five six, ये लो, ये अपना दूसरा मान आ गया कि पचास पे साठ, ठीक है। इनको मिला देते हैं फटाफट, ये लाइन आ गई। अब देखो ऐसी की ऐसी दूसरी लाइन भी आएगी, देखना, पचास पे पचास, ये पचास था और ये पचास, one two three four five, ये लो भी पचास पे पचास, और साठ पे तीस, एक्स का मान साठ है, ये लो साठ और ये तीस, ये तो जस्ट इसके नीचे ही चल रही है लाइन। इसको मिलाते हैं, देखते हैं मिलती है कि नहीं मिलती है। ये देखो, ये इसके समांतर चल रही है, ये कभी नहीं कटेगी, कभी भी नहीं कटेगी। देखो बराबर गैप चल रहा है इनका। आप पीछे भी देख लेना, आप पीछे जाओ, और इसको भी अगर आगे मिलाओगे ना, ये देखो ये कभी नहीं कटेगी, दोनों बराबर गैप में चलती रहेगी। तो ये दोनों समांतर रेखाएं हैं। और मैंने आपको बताया था कि जब भी ऐसे समीकरण आते हैं जिसमें सिर्फ सी वन सी टू का मान अलग होता है, बाकी ए वन ए टू ए और बी वन बी टू के मान सब समान होते हैं, उनके अनुपात समान होते हैं, तो वो कभी नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये अपना हो गया 3.1 का तीसरा सवाल। आज की जो प्रश्नावली थी उसके सारे प्रश्न हमारे हो चुके हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा, प्रश्न आपको समझ में आया तो प्लीज़ इसको लाइक करना, कोई समस्या आए कमेंट करना, ठीक है। थोड़ा मैंने फास्ट पढ़ाया है तो शायद समझ में आया कि नहीं, आप कमेंट में बताना ज़रूर कि मैं ऐसे ही फास्ट पढ़ाऊँ या थोड़ा स्लो स्लो पढ़ूँ, बताना ज़रूर। Thank you.